Hello, good morning students. Welcome back. And today we will do revision of lesson 9. आपके तीन लेसन सेवन एट नाइन ये आपके पीरियोडिक टेस्ट में इससे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आपको ये तीनों लेसन अच्छे से तैयार करना है ओके हम लोग पीछे से देखते हैं रिवीजन में आपको ये एट लाइंस पोयम आपको लर्न करना है और उसके बाद इसमें आप देख सकते हैं word power vacation means holiday hopped got into यानी किसी चीज़ में बैठना, उतरना, शोर, किनारा सी साइड एंड ट्रांसपोर्टेशन यातायात के साधन means of travelling okay you have to learn these word meaning after that tick the correct option ये आप लोग देख लीजिए। Who went on a vacation vacation पे कौन गया? आपके तीन ऑप्शन है the poet and his family the poet and his friends the poet and his pet dog so option A is correct second one they drove to the shore in a वो शोर तक, यानी समुद्र के किनारे पर गए किस चीज़ से? बस, टैक्सी, ट्रेन। तो आप यहाँ पर पोएम में देखिए बोर्डेड ये we hopped in a taxi and drove to the shore तो किससे गए ये? टैक्सी से okay so you have to take this one option B third one the vacation was boring because क्यों वो बोरिंग था? बहुत ही ज़्यादा उबाऊ था क्योंकि द पोएट ओनली ट्रेबल्ड केवल वो लोग यात्रा करते रहे। So option C is correct okay now see this question answer of exercise C okay आज आप लोग ये लेसन अच्छे से तैयार कर लेंगे। आपने उसे देखा वर्ड मीनिंग और इसके बाद आप देखेंगे एक्सरसाइज सी ये question answer how did the family start off on their vacation family ने पोएट की फैमिली ने अपना वेकेशन किस प्रकार से शुरू किया, किस तरह से शुरू किया? तो आप लिखेंगे the family started off on their vacation by getting into an airplane which flew through the sky तो उनका वेकेशन जो जर्नी थी, यात्रा थी, वो किस प्रकार शुरू हुई? uh, सबसे पहले वो एयरप्लेन में बैठे और जो उन्हें आकाश में लेकर उड़ गया। Second question why did they board a bus वो बस पर क्यों चढ़े? क्यों उन्हें बस पर चढ़ना पड़ा? They boarded a bus to go to the taxi stand where taxis were waiting for them उन्होंने बस की टैक्सी पर जाने के लिए टैक्सी स्टैंड तक वो गए जहाँ पर कि वो उनका इंतज़ार कर रही थी। They boarded a bus to go to the taxi stand bus से वो टैक्सी स्टैंड पर गए जहाँ पर टैक्सी उनका इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि टैक्सी पर बैठकर फिर उन्होंने आगे की अपनी जर्नी शुरू की। Question number third how long did the boat ride last boat पे उन्होंने मतलब कुल कितने समय तक जो है उस पर वो बैठे, कितने देर का सफ़र उनका बोट का रहा। The boat ride lasted for more than an hour यानी एक घंटे से अधिक का समय उन्हें बोट राइडिंग पर लगा, यानी कि नाव की सवारी पर उन्हें एक घंटे से ज़्यादा का समय लगा। And last question did the poet enjoy his vacation क्या पोएट ने, कवि ने इस यात्रा का आनंद लिया? अगर लिया तो क्यों? नहीं लिया तो क्यों नहीं? आप सभी को पता है no the poet did not enjoy his vacation because they did not see anything only travelled by means of transportation poet ने, कवि ने बिल्कुल भी इस यात्रा का आनंद नहीं लिया क्योंकि वो केवल सफ़र करते रहे अनेक मीन्स ऑफ़ ट्रांसपोर्टेशन से अलग अलग जो यातायात के साधन थे, उससे बस वो केवल एक जगह से दूसरी जगह और दूसरी जगह से तीसरी जगह, इस तरह से वो केवल सफ़र करते रहे। इसलिए उनकी जर्नी सिर्फ़ यात्रा में बीती, ये जो छुट्टियाँ थी, बाकी उन्होंने कुछ भी नहीं देखा। Okay so and tomorrow I will give you meaning of I will revise this exercise B okay and today you have to learn uh, this exercise C and A and poem. Okay, thank you.